नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त B.L Meena, Pragyan RAS online studio Jaipur से। अपनी स्मरण शक्ति कैसे बढ़ाएं, अपनी याददाश्त कैसे बढ़ाएं, विद्यार्थी हित में एक शानदार श्रृंखला के साथ। क्या आपने कभी आज तक यह देखा है कि एक विद्यार्थी खुद का नाम भूल जाता हो, जन्म तिथि भूल जाता हो, परीक्षा तिथि भूल जाता हो, माता पिता, बहन भाई या बीवी बच्चों का नाम भूल जाता हो? कदापि नहीं देखा होगा। चाह कर भी ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि यह विद्यार्थी होश में है और जिंदा भी है। इसीलिए तो कहा गया है, होश में किया गया कार्य पुण्य है, बेहोश में किया कार्य पाप है। कोई भी विद्यार्थी अपनी परीक्षा में फेल नहीं होना चाहता। कोई भी विद्यार्थी किसी भी परीक्षा में कभी भी फेल नहीं होना चाहता। आपकी नजर में है कोई विद्यार्थी जो अपनी परीक्षा में फेल होना चाहता हो? नहीं, ऐसा कोई नहीं चाहता है। कोई नहीं चाहता तो फिर अनेकों बार अनेक विद्यार्थी क्यों फेल हो जाते हैं, क्यों बेरोजगार रह जाते हैं, क्यों हताश हो जाते हैं, क्यों डिप्रेशन में चले जाते हैं, यहां तक कि आत्महत्या का कदम उठा लेते हैं। ऐसा कदापि ना करें मित्रों, आप भी टॉप कर सकते हो। खुशी को खुशी ना समझे, खुशी को खुशी ना समझे, गम को गम ना समझे। अगर करनी है तरक्की तो खुद को किसी से कम ना समझे। आइए और देखिए क्यों कुछ विद्यार्थी बैंक में, रेलवे, एसएससी, पुलिस, पटवार, teacher, CA, IIT, medical, CDS, NDA, RJS, RAS, IAS, IFS में TOP RANK प्राप्त करते हैं। सीधा सा जवाब है, केवल और केवल अपनी विलक्षण स्मरण शक्ति के कारण। ऐसा कतई नहीं है कि यह स्मरण शक्ति जन्मजात मिलती हो, ऐसा कतई नहीं है कि यह स्मरण शक्ति विरासत में मिलती हो। नहीं, स्मरण शक्ति जब चाहो तब बढ़ सकती है, जब चाहो जब बढ़ा सकते हो, सुधार सकते हो। किसी विद्यार्थी को निराश होने की आवश्यकता नहीं है। जब खिलाड़ी अपना खेल में सुधार कर सकता है तो विद्यार्थी भी अपनी याददाश्त बढ़ा सकता है। कैसे? प्रैक्टिस से।
प्रैक्टिस से विद्यार्थी अपनी याददाश्त बढ़ा सकता है। देखिए, एक छोटा सा बच्चा अनेकों बार carrom board, table tennis, ludo आदि के खेल में बड़ों बड़ों को हरा देता है। क्यों और कैसे? केवल प्रैक्टिस की वजह से। बच्चा यहां उम्र में छोटा है लेकिन प्रैक्टिस में बड़ा है। प्रिय विद्यार्थियों, निराश ना हो, जब चाहो तभी अपनी स्मरण शक्ति बढ़ा सकते हो और परीक्षा में TOP RANK प्राप्त कर सकते हो। तो तैयार रहिए, लेकर आ रहा हूं एक श्रृंखला, अपनी स्मरण शक्ति कैसे बढ़ाएंगे, अपनी याददाश्त कैसे बढ़ाएंगे। तो आइए सुनाता हूं शानदार कहानी। एक विद्यार्थी अपनी सफलता की चाहत में एक महान ऋषि मुनि के पास जाता है। विद्यार्थी को ऋषि मुनि से एक मंत्र चाहिए जो उसे सफलता दिला सकता है, क्योंकि यह ऋषि मुनि ईश्वर समकक्ष माना जाता है। जिस किसी को यदि मंत्र दे दिया, वो व्यक्ति हमेशा हर चीज में सफलता प्राप्त कर लेता है। तो विद्यार्थी भी अपनी परीक्षा में टॉप करने के लिए, अच्छी रैंक प्राप्त करने की चाहत में ऋषि महाराज के पास चले जाते हैं। ऋषि महाराज बहुत कठिन प्रयास करने के बाद इस प्रकार के मंत्र देते हैं। बालक अपने प्रयास में सफल हो गया। ऋषि महाराज ने बालक को मंत्र भी दे दिया और आज जो ये मंत्र दिया गया, बड़ा संयोग का दिन था, अमावस्या का दिन था और ऐसा संयोग लगभग 500 सालों में बन रहा था। विद्यार्थी बहुत खुश हो रहा था। जैसे ही विद्यार्थी को ऋषि महाराज ने मंत्र दिया और यह समझाया कि आराम से स्नान के बाद पूजा पाठ के साथ एकांत में मंत्र को चार बार पढ़ना है। सिर्फ चार बार जब आप पढ़ लोगे, याद हो जाएगा और आप हर परीक्षा में सफलता प्राप्त कर लोगे। जैसे ही बालक वहां से खुशी से चला, ऋषि महाराज ने उसे वापस आवाज देके बुलाया, आइए एक बात और समझाता हूं, भूल गया। जब आप स्नान करके पूजा पाठ करके एकांत में जब इस मंत्र को याद करते हो, मंत्र को चार बार जब पढ़ते हो, तो बीच में बंदर नहीं आने चाहिए। आपके चित्त में, आपके मन में, आपके मस्तिष्क में बिल्कुल बंदर सामने नहीं आना चाहिए। बालक ने कहा, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, मैंने कहीं बंदर देखे ही नहीं, इसलिए ये तो मैं मंत्र को चार बार आराम से आसानी से याद कर लूंगा। जैसे ही बालक वहां से चला, जैसे ही वो सीढ़ियों को कुटिया से उतरता है, घर की तरफ बढ़ता है, बड़ा खुश हो रहा है, लेकिन धीरे धीरे उसके मन में बंदर वाली बात याद आ रही है। उसे बंदर ही बंदर दिखने लगे, लेकिन उसने सोचा स्नान करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद एकांत में घर में जैसे ही मंत्र याद करूंगा तो बंदर ध्यान में नहीं रहेंगे। ऐसा ही उसने किया। रात में एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार, रात में तीन बजे, चार बजे, सुबह सात बजे तक उसने अनेकों बार मंत्र को याद करने की कोशिश की, लेकिन बंदर उसके चित्त में बैठ गए थे। जैसे ही वो मंत्रों को याद करने बैठता है तो बंदर सामने आ जाते हैं। बड़ा क्रोधित हुआ सुबह और क्रोध में जाकर के ऋषि महाराज से कहा कि जब आपको यह पता था कि मैं ये मंत्र याद कर लूंगा तो मैं सफलता प्राप्त भी कर लूंगा, जब सफलता प्राप्त कर लूंगा तो मंत्रों के बीच में ही आप ये बंदर क्यों ले आए? जब आपको बंदरों की बात करनी थी तो दो दिन बाद में कर लेते, मैं आराम से मंत्रों को तो याद कर लेता। यही घटना हमारे साथ घटती है मित्रों। हम कंपटीशन की तैयारी करते हैं लेकिन हमारे मस्तिष्क में एकाग्रता नहीं रहती है और हम दोस्तों के साथ जन्मदिन मनाते हैं, आए दिन शादी ब्याहों में जाते हैं, सोशल मीडिया पर बिना काम की चीजों में अपना समय बर्बाद करते हैं। हमारे लिए यही बात बंदर की तरह है। हम परीक्षा पास करना चाहते हैं, Syllabus पढ़ना चाहते हैं, टॉपिकों को पढ़ना चाहते हैं, टेस्ट पेपर देना चाहते हैं, क्विज कंपटीशन में बैठना चाहते हैं, लेकिन हम बीच बीच में बहुत सारा समय बर्बाद कर देते हैं, एकाग्रता हमारी नहीं बन पाती है। इसीलिए प्रिय विद्यार्थियों, स्मरण शक्ति का कमजोर होना हमारे लिए अभिशाप है। भूलने की आदत से बहुत बार आए हुए अवसर हाथ से निकल जाते हैं। एग्जाम हॉल में पेपर हल करते समय एवं इंटरव्यू बोर्ड के सामने हमारी याददाश्त ही तो हमारी सफलता का हथियार है। जिस विद्यार्थी की याददाश्त ठीक है वो परीक्षा पेपरों को परीक्षा हॉल में अच्छी तरह हल कर लेता है, इंटरव्यू बोर्ड के सामने शानदार जवाब दे देता है और TOP RANK प्राप्त कर लेता है। लेकिन जिस विद्यार्थी की याददाश्त कमजोर है वो इंटरव्यू बोर्ड के सामने आते हुए सवाल को भूल जाता है, परीक्षा कक्ष में आते हुए सवालों को, प्रश्नों को हल नहीं कर पाता है। यही तो उसके लिए अभिशाप बन जाता है। दुनिया के सबसे तेज विलक्षण स्मरण शक्ति प्राप्त वैज्ञानिक आइंस्टाइन की मृत्यु के बाद उनका मस्तिष्क जांचने और परखने के लिए प्रयोगशाला में लाया गया था। एक साधारण आदमी का मस्तिष्क भी प्रयोगशाला में लाया गया था। आइंस्टाइन का मस्तिष्क, साधारण आदमी का मस्तिष्क, दोनों की जब आपस में जांच की गई कोई अंतर नहीं मिला, किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं था, दोनों के मस्तिष्क एक जैसे थे। तो फिर सवाल निकलता है कि आइंस्टाइन का मस्तिष्क इतना विशेष विलक्षण याद करने वाला कैसे बन गया? मित्रों, प्रिय विद्यार्थियों, सिर्फ और सिर्फ लक्ष्य के प्रति चेतन मन की सक्रियता से बना था। शत प्रतिशत मस्तिष्क लक्ष्य के प्रति फोकस हो तो अपनी परीक्षा में हर विद्यार्थी टॉप कर सकता है। तो आइए साथियों, आज से ही महसूस कीजिए, आपका मस्तिष्क भी कंप्यूटर की तरह है। मेरी मस्तिष्क क्षमताएं भी आइंस्टाइन की तरह काम करेगी। मेरा मस्तिष्क भी सुपर कंप्यूटर से तेज चल सकता है। झुकती है दुनिया, झुकती है दुनिया, झुकाने वाला चाहिए, मिलती है मंजिल, लेने वाला चाहिए। अब प्रश्न निकलता है कि क्या आम विद्यार्थी भी अपनी याददाश्त बढ़ा सकता है? जी हां, आम विद्यार्थी भी अपनी याददाश्त बढ़ा सकता है और जो चाहे वो परीक्षा टॉप कर सकता है। तो फिर एक और प्रश्न निकलता है साथियों, विद्यार्थी को इस याददाश्त बढ़ाने के लिए क्या करना होगा? वही करना होगा जो आइंस्टाइन ने किया था, वही करना होगा जो टॉपर्स करते हैं, वही करना होगा जो वीडियो की श्रृंखला में बताया जाएगा। अपनी स्मरण शक्ति कैसे बढ़ाएं, श्रृंखला के वीडियो देखते रहने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल पर क्लिक करें। अगला वीडियो लक्ष्य पर फोकस कैसे करें। मैं आपका दोस्त B.L Meena RAS topper 2007, Pragyan RAS academy Jaipur से। जय हिंद।